HARI OM फ्रेंड्स, RADHE RADHE। कैसे हैं आप सब लोग? स्वागत करती हूँ आप सबका आपके अपने चैनल HARI OM HARE KRISHNA पर। तो आप लोगों को जिसका इंतज़ार था एकादशी की वीडियो, वही वीडियो मैं लेकर आई हूँ और आप लोगों के साथ शेयर करूँगी कि कैसे आप इस एकादशी में, जो कि ये ज्येष्ठ मास की कृष्ण पक्ष की एकादशी है, जिसे हम apra ekadasi और ACHALA EKADASI भी कहते हैं, जो इस वर्ष पड़ रही है हमारे, अगर अंग्रेजी तिथि को ले तो ये पड़ रही है हमारे 6 जून 2021 को, सिक्स ऑफ जून 2021 को, और डे है ये संडे, रविवार के दिन को। तो इस एकादशी के बारे में अगर मैं कहना चाहूँ तो फ्रेंड्स, इस ये एकादशी जो है ये अपने आप में बहुत महत्व रखती है। जैसा कि आप जानते हैं जो ये मास चल रहे हैं ये भी कितने इम्पोर्टेंट है और शास्त्र की दृष्टि से बहुत महत्व रखता है। और इस महीने में और जो भी ये पिछले बार भी जो वैशाख का महीना चल रहा था और जो भी ये ज्येष्ठ मास की जो तिथि आरंभ हुई है, इन सब में भी हमारे ब्रह्म मुहूर्त में उठने का, स्नान करने का, पूजा करने का बहुत बड़ा महात्म्य है अपने आप में। तो चलिए सबसे पहले शुरू करते हैं हम इस कृष्ण पक्ष की एकादशी के बारे में। तो सबसे पहले अगर बात करें तो पूजा की विधि के बारे में, तो पूजा की विधि सेम है। आप भगवान विष्णु की, भगवान श्री कृष्ण की, लड्डू गोपाल की, नारायण भगवान की पूजा करें। शालिग्राम है तो शालिग्राम जी की पूजा करें। आपकी इच्छा है आप कलश स्थापित कर सकते हैं, नहीं भी कर सकते हैं। अगर आप सामर्थ्यवान हैं, नियम कर रख सकते हैं तो आप रखें, नहीं तो आप नॉर्मल जैसे पुष्प अर्पित करें, भगवान जी को जल अर्पित करें, भोग लगाएं, इस तरह से भी पूजा कर सकते हैं। अपने विग्रह को स्नान करा सकते हैं, अच्छे अच्छे वस्त्र पहना सकते हैं। इस तरह से आप भगवान की पूजा करें। और पूजा करने के बाद जो कथा होती है, इस कथा का वाचन करें, लोगों को श्रवण कराएं। कथा मैं अभी बताऊंगी। और कोशिश करें कि इस दिन भर के इसमें एकादशी में आप व्रत रहें। व्रत भी मैं जैसा कि हर एकादशी में आपको बताती हूँ कि सबसे पहले आप कोशिश करें कि जल भी ग्रहण ना करें। कोशिश करें कि अगर जल नहीं कर, ग्रहण करे बिना नहीं रह सकते तो आप फल खाएं। लेकिन ये एकादशी अपने आप में बहुत इम्पोर्टेंट है और इस एकादशी मीन्स कि ये एकादशी का व्रत, कोई भी एकादशी क्यों ना हो, इसमें इस व्रत में अन्न त्याग का बहुत बड़ा महत्व होता है। तो आप कुछ भी करके कोशिश करें कि आप अन्न का सेवन ना करें। तो अन्न को अन्न से रहित जो भी आप अगर नहीं रह सकते तो आप उसका पान कर सकते हैं। और उसके बाद दिन भर जैसे कि आप जो भी जाप करते हैं अपने गुरु के दिए मंत्र का, भगवान के मंत्र का, तो कोशिश करें एकादशी के दिन उस जप को बढ़ाएं, ज़्यादा से ज़्यादा भगवान की पूजा करें, मंत्र का जाप करें। और अगर किसी के पास कुछ भी तो भगवान नारायण का जो एक मंत्र है, ओम नमो भगवते वासुदेवाय तो आप इस मंत्र का जाप भी कर सकते हैं। और कोशिश करें एकादशी में पूरे दिन आपके मन में इस मंत्र का गायन होता रहे। तो इस तरह से आप भगवान की पूजा करें। और पूजा में भी मैं जैसा कहती हूँ कि आप भले ही लाख ये कर ले, लेकिन अगर आप नहीं भी कर पा रहे हैं तो भी आपको चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप भगवान को एक तुलसी दल भी अपनी श्रद्धा के साथ अगर समर्पित करेंगे तो भगवान उतनी ही श्रद्धा के साथ उसे स्वीकार करेंगे और आपको वही फल मिलेगा जो एक इंसान सारे नियमों के साथ पूजा करता है। तो सबसे ज़्यादा जो महत्वपूर्ण होती है वो होती है आपकी श्रद्धा। तो आपकी श्रद्धा वो भक्ति होनी चाहिए उस पूजा में, उस जप माला में और उसके द्वारा आपको एकादशी का व्रत रखना है। अब आगे बात करते हैं इस कथा की। तो जैसा कि आप जानते हैं ये एकादशी की कथा युधिष्ठिर जी को भगवान श्री कृष्ण स्वयं सुना रहे होते हैं। तो इस ज्येष्ठ मास कृष्ण पक्ष की APRA EKADASI की कथा सुनाते हुए भगवान श्री कृष्ण कहते हैं कि राजन, तुमने संपूर्ण लोगों के हित के लिए बहुत उत्तम बात पूछी है। राजेंद्र, इस एकादशी का नाम APRA EKADASI है। यह बहुत पुण्य प्रदान करने वाली और बड़े बड़े पातकों का नाश करने वाली है। ब्रह्म हत्या से दबा हुआ गोत्र की हत्या करने वाला, गर्भस्थ बालक को मारने वाला, पर निंदक तथा पर स्त्री लंपट पुरुष भी अगर APRA EKADASI के सेवन को सेवन करता है तो निश्चय ही पाप रहित हो जाता है। जो झूठी गवाही देता, पाप माप तोल में धोखा देता, बिना जाने ही नक्षत्रों की गणना करता है और कूटनीति से आयुर्वेद का ज्ञान बनाकर वैद्य बन जाता है, ये सब नरक में निवास करने वाले प्राणी हैं, परंतु APRA EKADASI के सेवन से ये भी पाप रहित हो जाते हैं। यदि क्षत्रिय भी क्षात्र धर्म का परित्याग करके युद्ध से भागता है तो वो क्षत्रियोचित धर्म से भ्रष्ट होने के कारण घोर नरक में पड़ता है। जो शिष्य विद्या प्राप्त करके स्वयं ही गुरु की निंदा करता है वह भी महापातकों से युक्त होकर भयंकर नरक में गिरता है, किंतु APRA EKADASI के सेवन से ऐसे मनुष्य भी सद्गति को प्राप्त होते हैं। माघ में जब सूर्य मकर राशि पर स्थित हो, उस समय प्रयाग में स्नान करने वाले मनुष्यों को जो पुण्य मिलता है, काशी में शिवरात्रि का व्रत करने वाले को जो पुण्य मिलता है, गया में पिंड दान देने वाले को जो पुण्य मिलता है, बृहस्पति के सिंह राशि पर स्थित होने पर गोदावरी में स्नान करने पर जो मानव फल प्राप्त करता है, बद्रिका आश्रम की यात्रा के समय भगवान केदार के दर्शन से तथा बद्री तीर्थ के सेवन से जो पुण्य फल प्राप्त होता है तथा सूर्य ग्रहण के समय कुरुक्षेत्र में दक्षिणा सहित यज्ञ करके हाथी, घोड़ा और सुवर्ण दान करने से जिस फल की प्राप्ति होती है, APRA EKADASI के सेवन से भी मनुष्य वैसे ही फल प्राप्त करता है। अपरा को उपवास करके भगवान वामन की पूजा की जाती है और भगवान वामन की पूजा करने से मनुष्य सब पापों से मुक्त होकर श्री विष्णु लोक में प्रतिष्ठित होता है। और इस कथा को सुनने और पढ़ने से मनुष्य को सहस्त्र गोदान का भी फल मिलता है। तो ये थी फ्रेंड्स हमारी एकादशी की कथा।
तो आपने इस कथा के थ्रू भी जाना कि हमें वामन भगवान की पूजा करनी है और भगवान वामन की पूजा करके हमें अपने व्रत को रखना है। व्रत को रखने के बाद हम अगले दिन द्वादशी के दिन प्रातःकाल स्नान करें। जो भी हम दान दे सकते हैं अपने सामर्थ्य अनुसार दान देकर भगवान की पूजा करने के बाद हम अपने व्रत का पारण करें और इस तरह से हमारा एकादशी का व्रत पूर्ण होता है। और फिर भगवान को भोग लगाकर हम अन्न का ग्रहण करें एज ए प्रसाद की, वो अन्न हमारे लिए भगवान नारायण का प्रसाद है। और इस तरह से हम अपने एकादशी के व्रत को कर सकते हैं और इस एकादशी के लाभ को उठा सकते हैं। तो इन नियमों का पालन करते हुए आप एकादशी व्रत का लाभ लें और अपना व्रत पूर्ण करें। तो RADHE RADHE फ्रेंड्स, ध्यान रखिए अपना, अपनों का भी, और इस तरह से आप व्रत को भी करते रहिए। तो फिर मिलेंगे कोई भी प्यारा सा टॉपिक लेकर, तब तक हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। RADHE RADHE फ्रेंड्स, HARI OM, HARI OM फ्रेंड्स।